हलो दोस्तों मैं हूँ पपल अगरवाल और आप देख रहे हमारे योट्यूब चैनल पपल फॉर यू दोस्तों आपने 360 डिग्री फोटोस के बारे में सुना ही होगा और फेस्बुक पर 360 डिग्री की फोटोस देखी भी होगी जैसे किसी एक ही इमेज में उसके चारो साइट का एरिया कैप्चर किया हुआ होता है आप उसे उपर नीचे करके दाय बाय करके उसके चारो और देख सकते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको यही बताऊँगा कि आप इस टेप की फोटो कैसे क्लिक कर सकते हैं और कैसे उन्हें आप अपने दोस्तों के साथ Facebook पर या WhatsApp पर सेयर कर सकते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है और Play Store को ओपन करने के बाद आपको इसमें उपर में सर्च करना है Google Street View यह देखे दोस्तों सबसे उपर में आ रहा है आप इसे डाउनलोड करके इस्ट्रॉल कर लिजेगा मैंने इसे पहले से इस्ट्रॉल किया हुआ है तो मैं इसे डिरेक्ट ओपन कर लेता हूँ और Open करने के बाद यह देखे दोस्तों सबसे नीचे में यह कैमरे का आइकॉन बना हुआ है आपको इसको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर तीन ओप्सन आ रहे है पहला ओप्सन है Link External 360 डिगरी कैमरा दोस्तों अगर आपके पास 360 डिगरी कैमरा है जो की काफी कॉसली होता है तो आप उसे डिरेक्ट Wi-Fi के थरू कनेक्ट कर सकते हैं सकेंड ओप्सन है Import 360 डिगरी फोटो अगर आपके पास पहले से 360 डिगरी की फोटो हैं तो आप उन्हें इंपोर्ट कर सकते हैं थर्ड है केमरा अगर आपको नई फोटो क्लिक करनी हो तो चलिए हम केमरे पे क्लिक कर देते हैं और इसके बाद दोस्तों ये देखिए ये जो येलो कलर का मार्क आ रहा है इसके ओपर आपको अपने केमरे को सेट करना है हर जगे ये डॉट आते जाएगा आपको हर जगे की फोटो क्लिक कर लेनी है तो चलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा मैं इसे आपको फास्ट फार्वर्ड करके दिखा देता हूँ आपको दोस्तों हर एक कॉर्णर की पिक लेने हैं तो दोस्तों ये फोटो मैंने क्लिक कर ली है और इसके बाद ये जो राइट कर निशाना आ रहा है इसके उपर क्लिक कर लीजिए और क्लिक करने के बार यह देखिए दोस्तों यहां पर यह इसको प्रोसेस कर रहा है तो यह देखिए दोस्तों अब यह प्रोसेस कम्प्लीट हो चुकी है और चलिए फोटो उपन करके देखते हैं यह देखिए दोस्तों छार्व साइट का अरिया अपना आच उष्टा है तो दोस्तों यह तो होगी फोटो कैपच्चूर अब अगर आप इस ही चाहें तो अपने दोस्तों के साथ चाहे हैं तो चलिए बतातेование कैसे करींगे ? इस photo को click कर लिजे और click करने के बाद ये नीचे हलका सा slide से उपर करिएगा और यहां पर ये दिखे ये share option आ रहा है आपको share पर click करना है और share privately पर click करते नहीं और इसके बाद ये देखे यहां पर सारे apps के नाम आ जा रहे हैं आप जिसमें भी share करना चाहें आप उसके साथ share कर सकते हैं तो चलिए मैं WhatsApp पर किसी को share करके देखता हूँ इसमें पपल अगरवाल को send कर रहा हूँ और ये देखे ये जो photos है ये पूरे address के साथ इसमें share हो जाएगी तो दोस्तों अगर आप कहीं गुमने जाते हैं और वहाँ पे 360 degree में photo click करना चाहते हैं तो आप इसी process से कर सकते हैं दोस्तों एक चीज़ और बताना चाहूँगा आप ये photo तभी click कर सकते हैं अपने Android mobile से जब आपके mobile में gyro sensor हो अगर आपके mobile में gyro sensor नहीं होगा तो आप ये photos click नहीं कर पाएंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें comment करें शेयर करें और प्लीज मेरे इस चैनल को subscribe जरूर करें आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टेक्निकल इंफर्मिशन के साथ अब तक लिए good bye take care